हरियाणा पब्लिसिटी सेल के चेयरमैन रॉकी मित्तल को बर्खास्त कर दिया गया है और इसी पर बातचीत करने के रॉकी मित्तल हमारे साथ हैं, उनसे हम बात करते हैं। मित्तल साहब, पहले तो आपका राष्ट्रीय खबर पर स्वागत है।
धन्यवाद सब दर्शकों को, राम राम।
सर, क्या कहना चाहेंगे, आपको अचानक से एकदम हटा दिया गया है, उसको लेकर सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि इसकी क्या कारण था।
मुझे पद का तो लालच पहले भी नहीं था, आज भी नहीं है। सिर्फ मेरी एक ही बात है कि मेरे हरियाणा की सिस्टम को कैसे बचाया जाए, जो मेरे भाजपा के कार्यकर्ता उनको मनोबल न टूटे और जो हमारा संस्कृति है हरियाणा की उस पर कोई आँच ना आए। मेरी लड़ाई उस चीज़ की है। और यदि कोई भी मान लो पूरे हरियाणा को एक इंसान, कोई एक व्यक्ति खराब कर रहा है, वो भी आउट ऑफ स्टेट का, तो बड़ा दर्द आता है, क्योंकि भाजपा में हर व्यक्ति का एक कहते हैं ना योगदान होता है। ये खुद मोदी जी भी बोलते हैं और अमित शाह जी भी बोलते हैं, जेपी नड्डा जी भी बोलते हैं, जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। भाई हर एक का एक अपना रुत वो है, थोड़ी थोड़ी आहुति डालते हैं तो जाके हमारी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी बनी है। और हम नहीं चाहते कि हमारी पार्टी का कोई बाहरी व्यक्ति आके बदनाम करे, तो इस बात का बड़ा पेन होता है, बात पदों की नहीं होती। और मान लो मेरा पद एक साल के लिए दिया और तीन महीने पहले हटा दिया, वो भी कोई गम नहीं है। लेकिन मैं तो एक बात सोच सोच के परेशान हूँ कि आखिर मेरा कसूर क्या था कि रातों रात फैसला लिया। कोई मैं आतंकवादी नहीं था, कोई भ्रष्टाचारी नहीं था, और कोई ये भी नहीं था कि हरियाणा के लिए या खट्टर साहब की सरकार के लिए कोई खतरा पैदा हो गया था या मैं किसी भी पक्षी के साथ मिल गया था। मेरे को तो आज तक यही नहीं समझ में आता कि एक बंदे के इशारे पे इतना बड़ा डिसीजन क्यों।
सर, आपको जैसे ही बर्खास्त किया गया तो आपने सरकार को ओएसडी को एक लेटर लिखा और उसमें करीबन पब्लिसिटी के 1500 करोड़ रुपए का जो है गोलमाल का आपने आरोप लगाया। ये सब बर्खास्तगी के बाद हुआ, कुछ सवालों को जवाब जन्म देती है।
आ, आपने आपने शायद लेटर नहीं पढ़ा। एक लेटर सातवें महीने में लिखा गया था तेरह तारीख को, एक आठ तारीख को लिखा था और बर्खास्त मेरे को किया चौदह तारीख को। आप एक बार लेटर पढ़ना ध्यान से, वो पहले लिखा गया था। और मैं सीएम साहब को यही अवगत कराना चाहता था कि एक व्यक्ति जो सारी पब्लिसिटी देखता, हम तो खाम का नाम के चेयरमैन थे, हमारा कोई सिस्टम ही नहीं था, कोई काम कर ही नहीं सकते थे। हमारी तो मान लो कोई जाके जो भी हमारे को काम दिया जाता था मैं कर देता था, लेकिन जैसे 18 में हमने काम किया, नशा मुक्ति पे काम किया, महिला सुरक्षा पे काम किया, किसानों के लिए, अंत्योदय सरल केंद्र के लिए काफ़ी काम किया। उस टाइम सीएम साहब की टीआरपी 2018 में नंबर वन पे थी इंडिया के अंदर। लेकिन जिस टाइम मेरे को आहिस्ता आहिस्ता किनारे कर दिया, उनको लगा कि ये बड़ा आदमी बन जाएगा। बड़ा छोटा किस्मत से बनता है, कर्मों से बनता है। कर्म करने वाले ये नहीं होता कि सत्ता में बैठे ही लोग भाई बड़ा कर सकते हैं, सत्ता से बाहर बैठे लोग भी बड़ा कर सकते हैं। और कुछ लोगों को गलतफहमी रहती है कि हम रॉकी मित्तल को नेस्तनाबूद कर देंगे, ख़त्म कर देंगे। मैं कहता हूँ उनकी गलतफहमी उन्होंने नहीं पालनी चाहिए और गलतफहमी के शिकार हैं।
रॉकी मित्तल शेर था, शेर है, शेर ही रहेगा। मैं मोदी का भगत हूँ और उन लोगों की गलत फहमी है। मैं जब भी मेरे को सरकार ने झटका दिया या किसी ने भी झटका दिया, मैं उससे डबल पायदान पे आया हूँ, फिर डबल पायदान पे आऊँगा। पहले तो मैं छोटी राजनीति में था, अब मैं बड़ी राजनीति करूँगा, पूरे हरियाणा की राजनीति करूँगा और पूरे देश के अंदर नहीं, पूरी दुनिया के जो भी मोदी जी को चाहने वाले हैं वो सब लोग मेरे से प्यार करते हैं। और मेरा जब मेरा मेरे बारे में पता लगा, आपने भी खैर सोशल मीडिया पे जान लिया होगा, भले ही बड़े बड़े सिस्टम को वो कवर कोई भी कर ले, लेकिन उसके बाद भी मेरी टीआरपी क्या रही या मेरे बारे में लोगों के क्या रुझान रहा और क्या मैसेज आए, मैं सोच सोच के मैं इतना हैरान हुआ कि मेरे को लोग इतना प्यार करते हैं। आप यकीन नहीं करते, सुबह फ़ोन बजने शुरू हो गए, रात का पता नहीं कितने हज़ारों फ़ोन। मैंने जब मोदी जी के गीत गाए तब भी इतने कॉल नहीं आए, जब मेरे को पद मिला इतने कॉल तब भी नहीं आए, लेकिन जब मेरे को इन्होंने किया तो उन लोगों की सहानुभूति और उसके बाद जो मैंने असलियत उजागर की, जो ये बंदा था जिसकी ओएसडी की बात कर रहा था मैं, नीरज दफ्तवार की, इसके बारे में तो लोग जानते ही नहीं थे। जिन लोगों ने विपक्ष वालों ने बोला, बोलते ये कौन था, हमारे बीजेपी के विधायक बोलते ये कौन था। बड़ी हैरानी की बात थी, जो हरियाणा सरकार को चला रहा है और एक बिल में बैठकर चला रहा है और सारा सौदा लपेटे जा रहा है, उसको लोग जानते भी नहीं थे, वो हरियाणा सरकार को चला रहा है।
सर, आपको जब ये पब्लिसिटी सेल जो आपके लिए स्पेशल बनाया गया था, आपको प्रोजेक्ट डायरेक्टर्स भी दिए गए थे, उसके बाद आपने काम करना भी शुरू किया होगा, आपने कुछ योजनाएँ भी बनाई होंगी, सीएमओ को मंजूरी के लिए भेजी होंगी, तो किस तरह की अड़चने रही और अड़चनों को लेकर अगर आपने मुख्यमंत्री से बात की हो तो उनका क्या रुख रहा?
जब तक खुल्लर साहब रहे पीएससीएम, वो एसीएस भी थे हमारे, उनके रहते बहुत अच्छा काम चल रहा था, कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी। लेकिन जो ये ओएसडी है जिनके मैं बार बार जिक्र कर रहा हूँ, ये उन्होंने कैसी प्री प्लान कराई, उनको भी नहीं छोड़ा। जो इतनी सरकार अच्छे से चलाते थे और हर चीज़ को मैनेज करते थे, जिनसे विधायक मंत्री हर आम आदमी भी उनसे मिल सकता और खुश हो सकते थे। और मुझे तो लगता नहीं है कि आपने चैनल पे भी कभी उसको ओएसडी को किसी से पब्लिक से मिलता देखा हो, किसी विधायक से मिलता देखा हो। अरे उसकी तो एक कमाल की बात बताता हूँ, उन्नीस सौ छियासठ से लेके हमारी सरकार आने तक हमेशा सीएम हाउस में गौ माता रही है और कोई भी सीएम होता था सुबह उठते ही गौ माता को रोटी देता था। और विडंबना इस ओएसडी की कि इसने वो गौशाला ही ख़त्म कर दी, और वो गौशाला ख़त्म करने के बाद इसने अपना ऑफिस बना लिया वहाँ पे, जहाँ भी ये बैठता है वहाँ गौशाला थी, गौ बनती थी, और सारा का सारा जितना भी सीएम हाउस का स्टाफ था वो जित गौ का दूध पीता था, उसकी चाय पीता था। इसकी कारस्तानी देखिए, गौ माता को ही निकाल दिया।
वो जो हमारी संस्कृति है, जिस गौ माता से भाजपा इतना प्रेम करती है, इनको नॉलेज ही नहीं है कि हमारी संस्कृति क्या है, हमारी पहचान क्या है। गौ माता हमारी पहचान है। गौ हत्या पे प्रति, प्रतिबंध सबसे पहले किसने लगाया? सीएम मनोहर लाल जी ने। लेकिन उसी गौ माता को किसने निकलवाया? ओएसडी नीरज दफ्तवार ने, क्योंकि उसने उसके ऊपर ऑफ़िस बनाना था। बड़ी विडम्बना, बड़ी एक अटपटा सा लगता है कि जहाँ पे गौ माता बंधी हो और गौ माता को चारा डाला जाता हो, रोटी दी जाती हो सीएम साहब द्वारा, उस गौ माता को इसने निकाल दिया तो रॉकी मित्तल तो क्या चीज़ लगता है, जो गौ माता के नहीं हुए, रॉकी मित्तल का कहाँ होगा?
सर, अगर बात करें कि आपने कहा कि पब्लिसिटी को लेकर सरकार को काफ़ी नुकसान हुआ, बड़ौदा उपचुनाव में खामियाजा भुगतना पड़ा, वर्तमान में नगर निगम के चुनाव भी चल रहे हैं, कुछ कमेटीज़ के हैं, तो इसमें भी क्या बीजेपी को खामियाजा भुगतना पड़ेगा?
उस, उन ओएसडी को बोलो कि जाए पब्लिक के अंदर, जब तक रॉकी मित्तल प्रचार करता पूरे देश के अंदर, कितना सिस्टम बना रहा। मैंने मोदी जी की पता नहीं कितनी स्टेजें की है, सीएम साहब की पता नहीं कितनी स्टेजें की है, और अच्छा करते थे। इन बंदों ने बोला जी तो चमक जाएगा, बड़ा आदमी बन जाएगा, इसको दूर रखो। दूर रखने के चक्कर में जनता भी दूर होती चली गई, क्योंकि जो एक घंटे के भाषण में नहीं समझाया जा सकता वो मात्र तीन चार मिनट के गाने में समझाया जा सकता है। और मेरे से वफादार और डेड वर्कर इनको कौन मिलेगा? मैंने हमेशा बखियाँ उधेड़ी हैं विपक्ष की, मुझे क्या मिला? धन मन तन मन धन तीनों लुटाए, अंडरवर्ल्ड से धमकी आई, लोगों ने पता नहीं मेरे को कितने कितने गंदे कमेंट किए। अंधभक्त बोलते थे मेरे को, अंधभक्त। अब बोलते हैं तेरा चश्मा उतर गया, मैं बोलता हूँ हाँ मेरा चश्मा उतर गया, सच बोलते हैं। भाई आम कार्यकर्ता एक टेंशन में इस टाइम कि जब रॉकी मित्तल के ये नहीं बन सकते तो ये किसी के भी नहीं बन सकते।
सर, वर्तमान में अगर सरकार की पब्लिसिटी का जो तरीका है काम करने का, क्या आप उसे जो हैं सहमत हैं, और सहमत नहीं है तो क्या क्या कमियां आपको दिखाई देती हैं?
टोटल ज़ीरो, टोटल ज़ीरो। जो पब्लिसिटी देखते हैं ओएसडी, उनको पब्लिक में ले जाइए, यदि उसको दस आदमी भी पहचान ले तो मैं गारंटी करता हूँ राजनीति छोड़ दूंगा। टोटल ज़ीरो। यदि पब्लिसिटी अच्छे से होती तो बड़ौदा चुनाव हम जीत जाते, यदि पब्लिसिटी अच्छे से होती तो किसान मुद्दा ही ना उठता और किसानों को हम समझाने में कामयाब हो जाते। यदि पब्लिसिटी अच्छी से होती तो हमारे किसान जो आज इस ये लड़ाई लड़ रहे हैं तो एस वाई एल की लड़ाई लड़ते और पंजाब से हमारा पानी कभी का जाता। लेकिन हम उन चीज़ों की पब्लिसिटी नहीं कर पाए, उन लोगों को समझा नहीं पाए। तो इन चीज़ों का फोकस करना होगा, क्योंकि उनको हरियाणवी संस्कृति की नॉलेज नहीं है। सारे बाहरी लोगों को बैठा रखा पब्लिसिटी के अंदर, जिन लोगों को हिंदी आती ही नहीं है, जो लोग इंग्लिश में बात करते हैं, तो भला हरियाणवी तो बोल ही नहीं सकते ना वो। उनको जब तक हरियाणवी लोग नहीं आएंगे, देसी लोग नहीं आएंगे, सत्ता हरियाणा के लोगों ने दी है तो हरियाणा लोग, हरियाणा के लोगों का पहला अधिकार है, खासकर संस्कृति में। बाकी कितने आई एस है बाहर के, अच्छा कर रहे हैं, वो एक अलग बात है। लेकिन जब संस्कृति की बात आती है, अब पंजाबी संस्कृति का जाके कोई हरियाणा वाला चलाए तो नहीं चला सकता, हिमाचल का कोई संस्कृति को पंजाब वाला चलाए तो नहीं चला सकता। कम से कम एक विभाग ऐसा है,
ब्यूरोक्रेसी हटाया जाए, कलाकारों को आगे लाया जाए।
हाँ जी भाई, कम से कम जिसको हरियाणवी की पहचान हो, नॉलेज हो, जिन लोगों को हरियाणवी वर्डिंग का ही नहीं पता, तो वो क्या हरियाणवी कल्चर को आगे बढ़ाएँगे? कभी नहीं बढ़ा सकते।
सर एक और सुनने में आ रहा है कि आपको कहा गया था कि किसानों के खिलाफ जो है एक गीत बनाएँ, इस तरह की भी कुछ अफवाहें गर्म हैं, और आप क्या मानते हैं किसान आंदोलन को लेकर कि क्या वाकई में सरकार जो है इससे सही निपट रही है या फिर वाकई में कहीं राजनीति हो रही है?
अब कुछ चमचा लोग कह रहे होंगे कि यार ऐसे कैसे हो गया, अब तो ये एक बंदा बोलता जी ये अधिकार मांग रहा था। <laughs> मैं हंसा कि बिना अधिकारों के पब्लिसिटी होती है क्या? बगैर पैसे के पब्लिसिटी होती है क्या? एक बंदा तो ढाई सौ तीन सौ ढाई सौ करोड़ रुपए खर्च कर दे एक साल में, एक एक बंदे के पास पेन कॉपी खरीदने के लिए पैसे ना हो तो पब्लिसिटी करेगा कैसे? फ्री में करेगा। मेरी जो तनख्वाह मिलती थी वो भी मैं उनके लिए लगा देता था। तो भाई और क्या बेचूं, बॉडी तो बेच नहीं सकता, मेरे पास तो अपना कुछ भी नहीं है, मेरे पास तो आज की डेट में साइकिल भी नहीं है, क्या बेचूं? उनके लिए सब कुछ तो बेच दिया।
सर इतना कुछ हो गया, आपने इस्तीफा दे दी, सरकार ने आपको बर्खास्त कर दिया और आपने लेटर लिखा, इसके बाद किसी तरह का सरकार की तरफ से आपसे संपर्क, मान मनोबल, कुछ किसी भी तरह के कोई यत्न किए गए हैं कि आपको वापस आ जाएं या आपको एश्योरेंस मिला हो?
हाँ, थप्पड़ मार के बाहर निकालने वाले, जूते मार के घर से बाहर निकालने वाले कभी मान सम्मान नहीं दिया करते, और ना मान सम्मान से कभी उम्मीद करनी चाहिए। मुझे उम्मीद है मेरे मोदी जी से, और इनको यही चिढ़ थी कि कुरुक्षेत्र के अंदर मोदी जी ने मेरी पीठ थपथपाई थी, उनको यही आग लगी हुई थी कि तो मोदी जी का करीबी है और इसको कटिंग करो। और जब से मोदी जी ने मेरी पीठ थपथपाई उन्नी में, सीएम साहब भी थे, सारा मंत्रिमंडल था, तभी से इन्होंने मेरे को कटिंग करना शुरू कर दिया कि वरना ये बड़ा बन जाएगा, बड़ा बन जाएगा। बड़ा कर्मों से बनता है, किस्मत से होता है। मेरी लकीर में लिखा होगा ना, मुझे कोई नहीं रोक सकता। और यदि मेरी किस्मत में नहीं होगा तो कोई बात नहीं, मेरी खेती बाड़ी है भाई, मेरा अपना सिस्टम है भाई, मैं गुजारा कर लूँगा। लेकिन स्वाभिमान पे यदि ठेस आएगी, यदि मेरा ज़मीर नहीं मानेगा, ना मैं किसानों के खिलाफ जाऊंगा, ना मैं किसी आड़ती के खिलाफ जाऊंगा। और अब जाऊंगा तो मैं मोदी जी के पास मिलने जाऊंगा ताकि मेरी अपनी बात रख सकूं। जेपी नड्डा जी को मैं लेटर लिखूंगा जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं।
तो आपने अभी तक अपना जो मसला था वो क्या प्रधानमंत्री जी पीएम ऑफिस में उठाया है और उनसे क्या मिलने का वक्त मांगा है, तो क्या जवाब मिला उधर से?
नहीं, अभी अभी मैंने खबरें भेजी हैं पीएमओ में, लेकिन अभी किसान आंदोलन है, जैसे ख़त्म होगा मैं पीएम साहब से, मोदी जी से टाइम मांगूंगा। मैं उनका भगत हूँ और मैं हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं जेपी नड्डा जी, उनको भी कल परसों लेटर लिखूंगा। ओपी धनखड़ जी से भी मैं मिलूंगा, भी लेटर भी लिखूंगा, और हमारे जो गृह मंत्री अमित शाह जी उनसे भी लेटर लिखूंगा। और बाई नेम सारे मुझे जानते हैं और सबको पता है कि मैंने कितना काम किया है। कुछ शरारती तत्व वो नहीं चाहते, वो चाहते हैं कि बीजेपी का ताना बाना टूट जाए, वो इसीलिए ये षड्यंत्र रच रहे हैं। सीएम साहब को ऐसे जो गद्दार लोग हैं पार्टी के अंदर भरे पड़े हैं, पार्टी में नहीं है ऐसे लोग, पार्टी के बाहर के लोग हैं। कुछ लोग तो अपने आप को संघ का कहते हैं और संघ के नहीं है। ये एक ढकोसलेबाजी है और वो झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि जो हमारा संघ है ना, वो इतना बड़ा है वर्ल्ड के अंदर, वो कभी भी ऐसे काम नहीं करता। और वो जो कार्यकर्ता होता है उनको तो मान सम्मान बहुत ज़्यादा करता है। ये कुछ लोग हैं, गद्दार हैं और विपक्ष से मिले हुए हैं। मैं आज भी गारंटी देता हूँ, सीएम हाउस में कुछ लोग हैं जो विपक्ष से मिले हुए हैं, दूसरी पार्टियों से मिले हुए हैं, जो बीजेपी के कार्यकर्ता को मनोबल तोड़ना चाहते हैं, जो उनके लिए अच्छा काम करता है पूरे देश के अंदर, उनको भगाना चाहते हैं कि ताकि उनकी मंशा पूरी हो जाए। और ये कुछ लोग बिके हुए हैं, सीएम साहब को इनको पहचान के बाहर निकालना होगा, तभी हरियाणा बचेगा, तभी भाजपा का मनोबल बढ़ेगा, वरना आने वाले टाइम के अंदर बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं। और अभी जो चुनाव है, चुनाव के अंदर भी दिक्कत ना आए, मैं परमात्मा से ही दुआ करता हूँ कि आने वाले टाइम के अंदर आप मुझ, मुझे छोड़िए, आप किसी एमएलए से बात कर लो, मंत्री से बात कर लो, हर बंदा दुखी है, रॉकी मित्तल की छोड़िए।
सर, अब आखिरी सवाल ये है कि क्या कोई भी ऐसा रास्ता बचा है जिससे सरकार में वापसी हो, और अगर वापसी नहीं होती तो आपकी प्रायोरिटी अब कहाँ से दोबारा काम शुरू करने की होगी?
मैं राजनीति करूँगा, पूरे हरियाणा की राजनीति करूँगा, हरियाणा के हर व्यक्ति को, हर भाई को जगाऊंगा। जो भाईचारा टूट गया था उसको दोबारा बनाने की कोशिश करेंगे और बनाएंगे, और भ्रष्टाचार मिटाने, मिटाने का मुहिम करेंगे। जो बच्चियों की छेड़खानी के खिलाफ मैंने आवाज़ उठाई थी और उन्होंने बंद कर दी थी, दोबारा चालू करूंगा। नशे के ऊपर जो इन्होंने अभियान बंद कर दिया था उसको दोबारा चालू करेंगे। अब मैं आज़ाद हूँ, अब मेरे पास कोई पद नहीं है, और मुझे चाह के भी कोई सोचता है रॉकी मित्तल को रोक सकता है तो उसकी गलतफहमी और गलतफहमी निकाल दे। शेर शेर होते हैं, और मैं कभी ना डरा ना कभी डरूंगा। और कोई गलतफहमी का शिकार है, रॉकी मित्तल को दबा देंगे, डरा देंगे, तो उसकी गलतफहमी है।
सर, आपने कहा कि प्रदेश का भाईचारा खराब कर दिया बीजेपी ने, आपका कहने का मतलब तो आप तो खुद पार्टी में रहे हैं, क्या लगता है ऐसा कुछ हुआ था आपके सामने कि कभी कुछ योजनाएं बनी हो?
यार एक बताओ, जिसने चुन चुन के एक एक समाज को खत्म करना शुरू कर दिया, वो समाज, वो समाज, वो समाज। मानो मेरा कसूर इतना है ना कि मैं अग्रवालों में पैदा हुआ, बनियों में पैदा हुआ, यही है ना। इतना काम करने के बाद इसका मतलब तो मैं वहां पैदा हुआ तो मेरी सजा है। जो पिछली बार इतने वो मंत्री थे, इतनी वो ऑफिस थे भी वो सेक्रेटरीट के अंदर, एक एक करके सब अग्रवालों को कटिंग क्यों किया है, क्यों चुन चुन के बाहर निकाल दिया? मैं लास्ट बचा था, मेरी भी छुट्टी कर दी। अरे तो बधाई के पात्र है सीएम मनोहर लाल जी और नीरज दफ्तुआर जी, जो अग्रवाल मुक्त यानी कि बनिया मुक्त सेक्रेटरीट करने में कामयाब रहे। और मेरी अभी मेरे बड़े भाई हैं स्पीकर साहब ज्ञानचंद गुप्ता जी, तो उनकी एक स्टेटमेंट देखी थी कि भी मेरे को बहुत बड़ा पद दिया है, वो विधानसभा में बैठते हैं। मैंने सेक्रेटरीट की बात की थी और मैं सेक्रेटरीट की बात कर रहा हूँ, विधानसभा की बात नहीं कर रहा। और लेकिन ये किसी के भी साथ कोई भी समाज है, यदि जब समाज ही नहीं रहेगा तो ये फिर क्या रहेगा? तो हर बंदे को भाई मेरा कसूर इतना है कि मैं, और देखो लोग कहते हैं कि आम आदमी कहता है अरे तुम तो डरते हो, बनियों के बारे में बोला जाता है, लेकिन उसके बावजूद पूरे हिंदुस्तान में जो दबंगता से काम रॉकी मित्तल ने किया मोदी जी के लिए और हरियाणा में सीएम मनोहर लाल के लिए किया, आज तक कोई नहीं कर पाया। कोई भी आज की डेट में जम्मू कश्मीर के अंदर भी या त्रिपुरा के अंदर भी कहीं पे भी चुनाव प्रचार होता है तो रॉकी मित्तल के गाने बजते हैं। उन्नीस में मेरे गाने हिट रहे और चौदह में मेरे गाने हिट रहे। बस मैं तो यही पूछना चाहता हूँ सीएम मनोहर लाल जी से और निर्दफ्तवार से, आखिर मेरा कसूर क्या था जो मेरे को बेदखल वाला ही काम है ये। जैसे तलाक दे देते हैं ना बिना मतलब के, और जैसे बेदखल कर देते हैं एक अच्छे बच्चे को, तो ऐसे मेरे को किया, तीन महीने की शांति रख लेते हैं, उसके बाद तो मैंने कुछ नहीं बोलना था।
हाँ, तीन महीने देते तीन महीने।
और कई लोग कहते हैं ना आपका टर्म एक साल का, फिर तो सीएम साहब का भी टर्म होना चाहिए, दूसरा को आजमा के देख लेना चाहिए, हो सकता है वो अच्छा काम करे। और चेयरमैनों की तो भाई कुछ भी नहीं, हरियाणा में बोलूँ जैसे मंगी हुई लस्सी हो ना, अगला दे ना दे, तो ये काम है चेयरमैनों को। चेयरमैनों को कोई मतलब नहीं है। और मैं तो कोई चेयरमैन बंद कर देनी चाहिए सरकार ने, खाम खा का बोझ है, क्योंकि ना तो अधिकारी चलने देते और ना सीएम साहब चलने देते और ना ऐसे ओएसडी चलने देते, कोई फायदा ही नहीं है।
तो सर आखिरी सवाल ये कि अब आप मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी को क्या सलाह देना चाहेंगे?
मैं ऐसी सलाह चलना चाहूँगा, जो गद्दार लोग भरे पड़े हैं सीएम हाउस में, जो आपको उल्टी सीधी राय देते हैं, इनको उठा के बाहर फेंकिए। पता नहीं इन्होंने कौन से तांत्रिक विद्याएं करी है, सीएम साहब दूसरों की सुनना चाहते ही नहीं है। इन-, इनके जो चुंगल में फंसे हुए हैं, मैं ये सोच सोच के हैरान हूँ कि ऐसी क्या मजबूरी है, ऐसी इनके पास क्या तथ्य है जो सीएम साहब इनसे बाहर नहीं निकल पा रहे। इनसे बाहर निकलने की बहुत ज़रूरत है, तभी हरियाणा बचेगा, तभी हरियाणा का भाईचारा बचेगा और तभी सबको मान सम्मान मिलेगा। पार्टी कार्यकर्ता मिल ही नहीं सकते, रॉकी मित्तल एक साल के बाद मिलेगा, एमएलए नहीं मिल सकते, चेयरमैन नहीं मिल सकते, कार्यकर्ता तो रोते फिर रहे बेचारे, तमाशा बन गया उनका, शक्ल नहीं दिखा पाते। लोग पूछते हैं भाई तुमने वोट मांगी थी, काम कैसे होगा, कुछ कर ही नहीं पाते। मैं कहता हूँ ऐसे जो पब्लिक से दूर रखने वाले लोग हैं इनसे बचे। जो मैंने को हुड्डा साहब का राज देखा है, भले ही वो विपक्ष में था, वो लोगों से मिलते थे। चौटाला साहब तो वो कौन से खुले दरबार लगाते थे। चौधरी देवीलाल जी थे, उन्होंने तो बनारसी दास गुप्ता को, एक अग्रवाल को सीएम ही बना दिया था। तो ऐसे बनों में ये नहीं है कि उनकी तारीफ कर रहा हूँ, तारीफ नहीं कर रहा, मैं कहता हूँ कि हमने आम पब्लिक ने चुनकर भेजा है। सीएम साहब भी एक कार्यकर्ता है भाजपा के, मैं भी एक कार्यकर्ता हूँ। सीएम बाद में है, कार्यकर्ता पहले है। एक कार्यकर्ता एक कार्यकर्ता का सम्मान करना चाहिए और ऐसे बेइज्जत नहीं करना चाहिए कि तुरंत प्रभाव से वो डिसमिस कर दिया, पद मुक्त कर दिया। जैसे मेरे को भाई साहब मेट्रो ट्रेन का वो बना रखा था चेयरमैन, जैसे मैं पूरा हरियाणा मेरे अंडर में था, क्या था मेरे पास, एक तनख्वाह ही तो देता है, इतना तो बंदा वैसे चलते चलते कमा ले, मेरे पास था ही क्या। जब कहते पावर, बिना पावर कोई कुछ नहीं कर सकता भाई। और पावर अब तो काम जब आएंगे ना सत्ता के अंदर, तभी आएंगे जब पावर होगी लोगों के काम करने के लिए। उसका कोई फायदा नहीं है कि लोग गाली दे काम कर ना सकें और हम खुले खाम खा घूमते रहें। मैं कहता हूँ ऐसी चेयरमैनी सारी बंद कर देनी चाहिए जहाँ चेयरमैनों का कोई फायदा नहीं है, उनकी कोई पावर नहीं है। बिना अभी मैंने रणधीर गोलन जी का कल बयान पढ़ा, शायद आपने पढ़ा होगा, कि मैंने ऑफिस में जाना बंद कर दिया और जो मैंने योजना बनाई थी सारी उन्होंने चेंज कर दी, फिर फायदा क्या है? सोमवीर सांगवान जी ने इसलिए बयान वो कर दिया चेयरमैन इस्तीफा, कहता कोई मेरी सुनता ही नहीं है। एक अमरिंदर जी से वो भी पहले इस्तीफा दे के चले गए। जब इनकी सुनता ही नहीं है, एक एक साल तनख्वाह आती ही नहीं है, तो मुझे लगता है कि ये ढकोसला है। अरे ड्रामेबाजी बंद करके अच्छी राजनीति करो, अधिकारी चला रहे हैं। मैं कहता हूँ सीएम साहब को एक सीएम साहब ही होने चाहिए, कोई मंत्री भी नहीं होना चाहिए, कोई चेयरमैन भी नहीं होना चाहिए। जैसे राष्ट्रपति शासन लागू होता है, एक बंदा राज चलाए और बाकी अधिकारी चलाए, और जो ये ओएसडी बाहर के ये चलाए, बाकी जरूरत ही नहीं है। और अच्छे चलाओ, क्या जरूरत है? फिर हमें भी दुख नहीं आएगा, वे बोलेंगे सीएम साहब चलाएंगे, हम भी घर बैठेंगे, सारे मंत्री चेयरमैन उनकी छुट्टी कर दो, क्योंकि चलनी तो वैसे भी नहीं बेचारों की।
Thank you sir, आपने राष्ट्रीय खबर को टाइम दिया, उसके लिए आपका धन्यवाद।
Thank you.
तो ये थे हमारे साथ हरियाणा पब्लिसिटी सेल के से हटाए गए पूर्व चेयरमैन रॉकी मित्तल, जिन्होंने सरकार को नसीहत दी है कि जनता से जुड़ने का काम करें और मुख्यमंत्री मनोहर लाल जो अपने आसपास जो चापलूसों से घिरे हुए हैं उनकी बातों पर ना ध्यान देकर कार्यकर्ताओं की ग्राउंड की बात सुने। बहरहाल देखने वाली बात ये होगी कि रॉकी मित्तल जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करेगी तो उसके क्या नतीजे सामने आएंगे, ये देखने वाली बात होगी। चंडीगढ़ से कैमरामैन अशोक के साथ ओपी शर्मा, राष्ट्रीय।